प्रेंड्स वेलकम बेक माई यूट्व चैनल एमस्मेट्स जा मैं अपलोड करता हूं ब्स्ट मैंथमेटिक्स एंड फिजिक्स रेलेटेड वीडियो लेक्चर्स अगर आपने चैनल अभी तब सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप हायर मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स अगर आप पड़ते हैं तो उसके लिए आपका हमारे चैनल बिल्कुल हेल्फ फुल रहेगा ईसके साथ और वीडियोSo Secondary Mathematics जिसमें बात करते हैं लप्लांस ट्रांसपोर्म के बारे महें argument तो इसके लिए इसके साथ हम आगे वीडियोद कर रहे हैं जिसमें योडिशिंग बात करते हैं इसके प्रूफ की तो हम इसके प्रूफ की बात करने पहले एक बार जो इसका स्टेटमेंट है उसको रीड करते हैं हम बात करते हैं इसके प्रूफ की और इसका स्टेटमेंट क्या है एच्छले यह कहता है कि आपको laplace transform of N, ओके यहाँ पे यह जो N न जो N यहाँ पे है ओके यह पावर यहाँ पे N होगा इसके आपवर N जो है वो इसके order को represent करती है differentiation की ओके जो differentiation का सिसका order है यह जो है यहाँ पे इसके equal होगा, N जो है इसका order है और यह जो है आपको यहाँ पर प्रूफ करना है so actually given जो है आपको यहाँ पर यह है कि Laplace of f t किसी t function का कोई Laplace जो है वो f s से इसको denote किया जाता है that is the 0 to infinite e raised to power minus st f t dt okay so now बात करते हैं इसके derivative की हम इसका derivative निकाल लेता है जैसे अगर यहाँ पर f function है तो हम f dash t की बात कर लेते हैं एक derivative की बात कर लेते हैं उसका आगे एक derivative हो जाएगा that is the इसको हम f s नहीं कहेंगे यहाँ पर क्या करेंगे 0 to the power infinite e raised to power minus st okay अब यहाँ पर क्या होगा कि जो यह function है इसकी जगे पा जाएगा f dash t okay so यहाँ पर क्या क्या जो आपका function है अब function क्या है function that is the f dash t वो हमने आपे put किया है so now अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि जो इसका integration होगा वो कैसे होगा तो क्या करना पड़ेगा आपको इसको जो है u let करना है और इसको v let करना है okay derivative function का आपे v let करना है इसको u let करना है आपको इसका integration solve करना है integration कैसे solve होगा integration solve होगा e raise to power minus st जो है वो बाहर रहेगा ओके यह limit भी put करेंगे बाद में और यह हो जाएगा f one minute integration करना है आपको f dash t का t के respect में minus यह क्या हो जाएगा whole integration of d e raise to power minus st अपन dt ओके और यह हो जाएगा वापस integration of f t dt ओके और इस पूरे का जो है आपको integration करना है यहापे यह जो है इस पूरे का यहाप हम integration करते हैं तो यह क्या हो जाएगा यहापर आजाएगा आपके पास में dt और यह हो जाएगा 0 to infinite तो अब क्या करना है यहापर जो लिमिट है वो पूट कर देंगे पहले इसको थोड़ा simplify कर देता है तो यह हो जाएगा e raise to power minus st इसको आप लिख देंगे ओके यह हो जाएगा f t और इसमें अगर आप लिमिट पूट करेंगे that is 0 to infinite and minus जब आप करेंगे यहापर integration of that is the minus t because इसको क्या कर रहे है कि इसको t के respect में इसको integrate कर रहे है तो यह minus s आएगा वन मिनिट यह क्या हो जाएगा minus s हो जाएगा so यह क्या हो जाएगा यहापर minus s हो जाएगा इसके लिमिट जो है इसको मैं 0 to infinite पुट कर देता हूं यह लिमिट वही हो जाएगी यहां पर क्या हो जाएगा कि जब हम अपर लिमिट पुट करेंगे तो e raised to power minus infinite that is the 0, यह 0 हो जाएगा यह पूरा 0 हो जाएगा और minus ही हो जाएगा जब 0 पुट करेंगे तो यह हो जाएगा 1 हो जाएगा 0 पुट करने पर और यह बच जाएगा only and only यहां पर f0 हो जाएगा minus क्या हो जाएगा यहां पर 0 to infinite minus s को अमबार लिख लेता है तो यह हो जाएगा plus में इसको मैंसे लिख देता है simplify करके plus s 0 to infinite e raised to power minus st ft dt that is the definition of Laplace transform okay definition हो जाएगा Laplace transform की इसको मैंसे लिख देंगे Laplace of f dash t that is the s 0 to infinite e raised to power minus st ft dt okay minus यह क्या हो जाएगा f 0 हो जाएगा and then इसको अपन क्या लिख सकते है Laplace of f dash t that is equal to the यह जो है वो किसके equal हो जाएगा यह equal हो जाएगा Laplace of f t k okay minus यह हो जाएगा f 0 to that is the equation number one अब इस equation number one हम क्या कर सकते है इसको ऐसे लिख सकते है यह हो जाएगा Laplace of f dash t that is equal to the s अब इसका जो Laplace transform में उसको हम f dash s से denote करते है and then हम इसको इस type से भी denote कर सकते है that is the equation number two अब क्या करना है यहापे कि आपको end term के लिए find करना है तो एक बार और हम इसको जो है वो differentiate करते हैं तो जब एक बार और इसको differentiate करेंगे तो अब हमको क्या करना है differentiate करना है again again differentiate तो यह हो जाएगा Laplace of okay again differentiate with respect to t1 जो equation number one है उसको जो है again differentiate करेंगे तो यह बन जाएगा Laplace of double dash t okay is equal to यह क्या हो जाएगा s Laplace of इसका करेंगे तो यह क्या हो जाएगा f dash t हो जाएगा okay minus यह क्या हो जाएगा f dash 0 हो जाएगा okay जो equation number one है उसका हमने यहापर differentiation किया है so यह हो जाएगा f dash t is equal to kya हो जाएगा s अब इसका Laplace क्या होता है वो हमने यहापर लिखा है from equation number two so क्या हो जाएगा from equation number two that is the s fs minus f 0 minus यह हो जाएगा f dash 0 so now हम क्या करेंगे यहापर इसको जाएगे Laplace of f double dash t that is equal to the s square fs minus sf 0 minus f dash 0 okay so यह हो जाएगा equation number three अब क्या करना है कि इसको एक बार और differentiate करता है तो हमारे पास जनरल आ जाएगा एक बार और हम इसको differentiate कर देता है तो एक बार और differentiate करेंगे तो यह बनेगा Laplace of f triple dash of function t is equal to यह हो जाएगा इसका अगर हम यहापर t के respect में differentiate with respect to t कर रहे है तो यह क्या हो जाएगा s okay s and इसका अगरना है यह जो है आपके पास में इसको equation number a let कर देते हैं a को हम जो है differentiate कर रहे है तो यह हो जाएगा f double dash t हो जाएगा okay minus यह हो जाएगा f double dash 0 so now यह हो जाएगा Laplace of f triple dash t okay यह हो जाएगा Laplace of f triple dash t that is equal to the s Laplace of यह जो है किसका equal हो जाएगा यह से इसको में आप यह लिख सकता है okay यह Laplace of किसका equal हो जाएगा इसका equation number 3 से that is the s square fs minus sf okay minus f dash 0 अब क्या हो जाएगा यहाँ पर minus of f dash 0 जो जो इसको solve करेंगे that is the Laplace of triple dash t is equal to s cube fs minus s square f 0 minus s f dash 0 minus f dash 0 f double dash 0 okay so यह एक general form यहां पर हम create कर सकते हैं general form कैसे create कर सकता है वह आप यहां पर देखे general form actually हम कैसे create करेंगे वह आप यहां पर देखे general form create करते कैसे हैं तो जो आपको दिख रहा है उसको generally लिख दो तो यह क्या हो जाएगा Laplace of n को यह represent करता है इसका derivative है वो इसको इसकोन डेस से रिप्रेजन करते हो N से रिप्रेजन करते हैं यहां पर क्या हो जाएगा, यह function किसका है, function of T हो जाएगा, is equal to this हो जाएगा S3 को आपने स 1C3 सён से साथ स स स 1C2 कम हो रहा है, तो n-1 हो जाएगा इसका 1 degree जो है वो कम हो रहा है तो इस बैंने 3 ok J помощö F- minus यहाँ पाल जाएगा F- N-2 और यह उजाएगा, F उससे 1 डिगरी और कम आ रहा ना, यह हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा N, actually यहाँ पर आपको, F-0 हो जाएगा, यह F-1 है, तो यह हो जाएगा, F-, okay, तो इस टाइप से में इसको जो है, जनरल फॉर्मेट में convert कर सकते हैं, I think, यह हो जायागा, F dash 0, okay, plus क्या हो जायागा, आगे चलता जायागा, जब इसको लास्ट टर्म में लिखेंगे, that is the F n minus 1, 0, यह इस टाइप से, जो है, वो format create होगा, that is the general form, यह जो theorem है, that is called the derivative theorem of Laplace transform, इसमें क्या होता है, derivative जो function होता है, उनका Laplace transform जो होता है, यह होता है कि parameter की power n, okay, Laplace of that function, and ऐसे जो है, आगे सागे create, उसकी कम होती जाएगी, और यहाँ पर देख सकता है, यह एप है, यहाँ पर यह function एप है, ओके यहाँ पर क्या है, यह देखो, यहाँ पर यह function है, यहाँ पर इसका एक derivative है, यहाँ नेक्स टाइम में double derivative होगा, फिर triple derivative होगा, ऐसे घरते-घरते, n-1 टाइम जो है वो इसका derivative हो जाएगा, so I hope आपको जो question है, topic है, जो धरो में हो समझे माया होगा, so मिलते है नेक्स वीडियो में, अभी तेक लिए इतना काफी, thanks for watching this video, and keep watching MS Maths, subscribe to the channel MS Maths.